क्या मद्यप्रदेस के इंदोर जिले वाले किसान कभी नहीं सुधरेंगे? कल अधिकतर मंडे को बंदर खाया था, फिर भी मद्यप्रदेस के इंदोर मंडे में कल 65-70,000 कट्टों की आवग देखनी को मिली. तो क्या इंदोर जिले के किसान इंडिया से अलग है? क्या वो किसानों का साथ नहीं दे सकते? इस बात का जवाब अगर इंदोर जिले वाले किसान वाई वी वीडियो देख रहे हैं, तो कमेंड में अपना जवाब जोरू दीजिए, क्योंकि मैं हमेशा से देख रहा हूँ कि इंदोर के किसान ही है, जो सबसे अलग है, रोड अंदोलन किया गया, बाइक रेली निकाली गई, साथ ही साथ उज्जेन में भी क्रशी उपज मंडिकों किसानों की द्वारबंद करवाया गया, तो क्या ये सारे पागल हैं, क्या इंदोर वाले किसान सोच रहे हैं, कि इन आठ से दस दिनों में हम सारा माल बेच कर फ्री हो जाएंगे, तो फिर किसान मयू अपने पेरोपर कुलाड़ी खुद मार रहे हैं, हम लगादार वीडियो के मैदन से बताने का प्रयास कर रहे हैं, कि अगर किसानों ने एकता नहीं दिखाई, तो सरकार इस चीच का फाइदा हमें साथे उठाती आई हैं, और आगे भी उठाती रहेगी, इसलिए ना ही किसान संग, ना ही कोई विफक्षी पार्टी, ना ही कोई दल, जब तक किसान स्वयम एकता नहीं दिखाएंगे, तब तक इसका समधन नहीं निकलेगा, इसलिए किसान मयूँ आप थोड़े दिन के लिए आपको पर कंट्रोल कर लिजिए, 8-10 दिन में आपका प्यास सड नहीं जाएगा, थोड़ा बहुत तो नुक्सान सहिना पड़ेगा, अगर आपको कुछ आगे पाना है तो कुछ तो होना पड़ेगा, लेकिन अगर आप अभी सोच रहे हैं कि हम सारा प्याज बेच कर निपढ़ लें, तो आगे जाकर आपको बहुत सारी दिक्कते आएगी, क्योंकि ये 40% एक्सवर्ड डूटी लगाई हैं सरकार ने, इसका आपको अभी सही से मालूम नहीं है कि ये आखिर है क्या, लेकिन इसका आप सही से आकलन करेंगे, तब आपको पता चलेगा कि ये 40% टेक्स आखिर होता क्या है, अगर किसी व्यापारे ने 20 लाग का प्याच खरीद कर एक्सवर्ड करता है, तो उसको लगबग 4 लाग रुपे सरकार को टेक्स देना पड़ेगा, इतना बड़ा अमाउंट, सरकार ने बहुत बड़ा गेम खेला है, लेकिन यहाँ पर अगर सभी किसान में एक्ता दिखाएंगे, तो सरकार को मजबुरन यह निर्णाय वापिस लेना पड़ेगा, लेकिन अगर किसानी आपस में संगठित नहीं होंगे, तो इसका उल्टा असर भी देखने को जरू मिल सकता है, कहने का मतलब यह है, कि हो सकता हैं प्याच के साथ-साथ आगे लही सुन में भी यही हल देखने को मिले, किसान में भी महराष्ट के किसानों ने जबर्दा से एक्ता दिखाई है, चाहेवा नासिक के किसान हो, पूर्णे के किसान हो, सभी छोटी बड़ी मन्डिया बंध हैं महराष्ट में, कहीं से भी एक कट्टे की भी सेलिंग नहीं हो रही है, एसी ही एक्ता MP के किसानों में भी होना चाहिए, क्योंकि किसानों MP में तो ठीक है, लेकिन महराष्ट में देश का कुल 45 फिजदी प्याच का उत्पदन होता है, फिर भी महराष्ट के किसानों ने अपने प्याच की परवा ना करते हुए, हर्टा लेवम आंदोलन का कूण तरीके से समर्थन किया है, लेकिन आखिर MP वाले किसानों में ना जाने किश्चिश की होड मची है, और खासकर इंदोर वाले किसानों की, किसानों ही मेरा आप सभी किसान सातियों से हाज जोड़कर निवेदन है, कि अब भी समझ जाईए, किसानों की इस हड़तालो और अंदोलन को सही योग करिए क्योंकि सरकार ना जाने किस नसे में हैं जो किसानों को कोड़ी के दलदल में धखेलने से बाज नहीं आ रही है तो खासकर इंदोर वाले किसान साथियों से मेरा हाज जोड़कर निवेदन है कि इस समय आप थोड़ी सी समझदारी का परिचा दीजिए पेशा तो आप कमाते होगे लेकिन अपने ही किसान साथियों के मदद करने का ये अवसर आपके पास बारबार नहीं आएगा तो उम्मित करता हूँ किसान साथियों जब तक सरकार अपने घटिया निरना वापिस नहीं ले लेती आप किसी भी मंड़ी भी प्याच को लेकर न आ जाए धन्यवाज जय जवान जय किसान